Hello friends, welcome to Sudhasara tutorial. आज फिर हमने IGNOU B.Ed रिलेटेड एक अपडेट लेके आए हैं और जो सात जनवरी को हुआ था 2024, उसका जो Paper Analysis है इसको लेके हमने ये वीडियो बनाया है। अगर आप, अगर आपको कुछ क्वेश्चन याद है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं और यहाँ पर हमारे पास जितने भी क्वेश्चन है उसको एनालिसिस करेंगे और, और उसका राइट आंसर भी यहाँ पर आपको मिल जाएगा। तो ये एक अनऑफिशियल आंसर की भी हो सकता है। सो आप, बस आप कमेंट कीजिए कि आपको कौन सा क्वेश्चन याद है और आपका क्वेश्चन सही है या गलत है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अगर आप चैनल में नहीं हो तो पहले प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस रिलेटेड आपको बहुत सारा वीडियो मिलने वाला है। और बेल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि इसका नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच सके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला इस टाइप का एक क्वेश्चन आया था एन ई पी 2020 को लेके एक क्वेश्चन आया था, जो five plus three plus three plus four इसको लेके एक क्वेश्चन आया था, जो कि जो सेकेंडरी एजुकेशन है वो कौन सी क्लास से कौन सी क्लास तक, इसको लेके एन ई पी 2020 को लेके ये क्वेश्चन आया था। तो ये जो था सेकेंडरी एजुकेशन जो था, सेकेंडरी एजुकेशन ये क्लास नाइन से ट्वेल्व तक है। तो क्लास नाइन से ट्वेल्व तक जो, जो भी आंसर इसने किया है उसका आंसर सही है। तो एन ई पी 2020 का जो सेकेंडरी एजुकेशन है तो वो नाइन से ट्वेल्व तक हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है ए बी सी को लेके भी एक क्वेश्चन आया था। ए बी सी का फुल फॉर्म भी आया था और ए बी सी कब लॉन्च हुआ था वो भी दो क्वेश्चन आया था ए बी सी को लेके। जो ए बी सी का फुल फॉर्म था अमेरिकन ब्रॉडकास्टिंग कंपनी, और, और भी एक है जो हमारे जो बुक के हिसाब से क्या है, आपको अगर पता है तो मुझे कमेंट बॉक्स में प्लीज़ बता दीजिएगा। एक ए बी सी का फुल फॉर्म है अमेरिकन ब्रॉडकास्टिंग कंपनी।
तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये launch of A B C nineteen I think I nineteen forty three को हुआ था। ए बी सी लॉन्च जो है वो ये जो अमेरिकन ब्रॉडकास्टिंग कंपनी है उसका जो लॉन्च नाइनटीन फोर्टी थ्री को हुआ था। और हमारा वाला जो है उसके बाद ओल्डेस्ट हिल, इसको लेके एक क्वेश्चन आया था, इंडिया का ओल्डेस्ट हिल कौन सा है? आई थिंक ये आरावली होगा, आरावली हिल्स ये सबसे ओल्डेस्ट है, आरावली ये सबसे ओल्डेस्ट है, तो ये आंसर हो सकता है ओल्डेस्ट हिल आरावली है। और इंडिपेंडेंस लीग, इंडिपेंडेंस लीग किसने बनाया था, इसको लेके एक क्वेश्चन आया था, जिसका आंसर हो जाएगा इंडिपेंडेंस लीग रास बिहारी बोस। ये पहला वाला ऑप्शन था, तो रास बिहारी बोस इसका आंसर हो जाएगा, रास बिहारी बोस इंडिपेंडेंस लीग का फाउंडर। उसके बाद कॉन्स्टिट्यूशन को लेके तीन क्वेश्चन आया था, कॉन्स्टिट्यूशन को लेके तीन क्वेश्चन आया था। एक शेड्यूल को लेके कितना शेड्यूल है कॉन्स्टिट्यूशन में, कितना शेड्यूल है, तो इसका आंसर शेड्यूल जो है वो बारह हो जाएगा, ट्वेल्व शेड्यूल्स। कॉन्स्टिट्यूशन को लेके जो क्वेश्चन पहला वाला क्वेश्चन वो ट्वेल्व शेड्यूल है। और कॉन्स्टिट्यूशन को लेके और भी एक क्वेश्चन आया था, when did constitution come in into force, तो इसका आंसर हो जाएगा twenty six January, twenty six January nineteen fifty. Constitution came into force in twenty six January nineteen fifty. और एक क्वेश्चन था ओल्डेस्ट डिनास्टी, ओल्डेस्ट डिनास्टी इसका नाम हो जाएगा क्या? मौर्य, मौर्य डिनास्टी। आपने कौन सा किया है इसका आंसर मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएगा। ओल्डेस्ट डिनास्टी आपने कौन सा किया है।
So next question MOOC को लेके एम ओ सी इसको लेके एक क्वेश्चन आया था आपके पेपर में। तो इसको लेके दो क्वेश्चन आया था। एम डबल ओ सी उसको लेके एक एक फुल फॉर्म पूछा था और ये किस काम में यूज़ किया जाता था, इसको लेके दो क्वेश्चन आया था। मूक जो था उसका फुल फॉर्म है क्या? Massive open online courses, massive open online courses, ये हो जाएगा उसका answer massive open online courses. तो मूक का आपको फुल फॉर्म यहाँ पर मिल गया। और एक क्वेश्चन था डीपेस्ट ओशन क्या है, उसका नाम क्या है, डीपेस्ट ओशन का नाम क्या है, तो ये हो जाएगा Pacific Ocean, Pacific Ocean. Deepest ocean का नाम आपको मिल गया यहाँ पर। तो हमारा तो फाइव ओशन है, उसमें से डीपेस्ट ओशन पैसिफिक ओशन है। और एक रीजनिंग में एक क्वेश्चन आया था, यहाँ पर एक ट्रायंगल था और इस ट्रायंगल में कितना total triangle, number of triangle कितना है, नंबर ऑफ ट्रायंगल्स कितना है यहाँ पर, इसको काउंट करके लिखना था। तो इसका आंसर है सिक्सटीन, इसको काउंट करोगे तो इसका आंसर आ जाएगा सिक्सटीन, सिक्सटीन ट्रायंगल्स यहाँ पर है। और एनसीटी रिगार्डिंग भी क्वेश्चन आया था टीचर एजुकेशन को लेके, टीचर ट्रेनिंग और टीचर एजुकेशन को लेके एक क्वेश्चन आया था। तो इसका ऑप्शन था N C, N C T E, N C E R T और, और दो ऑप्शन था, उसमें से सही option N C T E हो जाएगा, national council for teacher education, N C T हो जाएगा इसका आंसर। एन सी टी को लेके एक क्वेश्चन आया था। और भी एक रीजनिंग में बहुत स्पेशली नंबर और अल्फ़ाबेट, ये दोनों को लेके बहुत सारा क्वेश्चन आया था रीजनिंग में। आ, बस वही नंबर जो दो दो आठ करो, उसके बाद उसको सब्ट्रैक्ट करो, उसी को लेके ही वो क्वेश्चन आया था। और एक क्वेश्चन था A is the son of B's father's wife's brother, और क्वेश्चन पूछा गया था कि ए और बी के बीच में रिलेशन क्या है, तो ये हो जाएगा ब्रदर हो जाएगा, उसका आंसर ब्रदर ही होगा, ब्रदर होगा। और भी बहुत सारे क्वेश्चन है जो अल्फ़ाबेट को लेके जो क्वेश्चन आया था, अल्फ़ाबेट को लेके सपोज यहाँ पर ए के क्यू, ए के क्यू है, उसके बाद next question ए के क्यू और एक नेक्स्ट है बी एल आर। इस तरह इस तरह क्वेश्चन आता था। और नेक्स्ट जो है नेक्स्ट क्या होगा, ए बी उसके बाद सी, इसी टाइप का ही होगा, के के बाद एल, क्यू, क्यू के बाद आर, और प्रीवियस लेटर को भी लेके क्वेश्चन आया था। पर मुझे जितना आशा है कि आपको ये सब क्वेश्चन बहुत ही इजी लगा होगा। इस टाइम जो सात जनवरी को जो एग्ज़ाम हुआ था वो आपको बहुत ही इजी लगा होगा प्रीवियस ईयर के हिसाब से। तो अगर आपके भी कुछ क्वेश्चंस याद है आपको, अगर मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए और उसका आंसर भी क्या होगा और कौन सा क्वेश्चन जो साइंस में तो बहुत ही इजी क्वेश्चन आया था। और साइंस में क्वेश्चन आया था reproductive part of flower, reproductive part of flower, flower का जो रिप्रोडक्टिव पार्ट है उसका नाम क्या है? Stamen and pistil, sepal and pistil, sepal and petal. ये जो ऑप्शन था उसमें से कौन सा ऑप्शन आपने किया है मुझे कमेंट में बताइए। और एक क्वेश्चन था करंट मेजर करने के लिए कौन सा इंस्ट्रूमेंट यूज़ किया जाता है, इसमें ये हो जाएगा इसका आंसर एमीटर, करंट मेजर करने के लिए एक इंस्ट्रूमेंट। और ट्रांसपीरेशन को लेके भी एक क्वेश्चन आया था आपको IGNOU B.Ed में। ट्रांसपीरेशन मतलब उसका आंसर हो जाएगा ट्रांसपीरेशन। क्वेश्चन था कि जो पेड़ का जो लीव है वो वाटर को एटमॉस्फेयर में, मतलब जो लीव है वो ली, लीव्स एटमॉस्फेयर को वाटर वेपर छोड़ता है, उसको, उस प्रोसेस को क्या कहा जाता है? तो उसका आंसर हो जाएगा, उसका परफेक्ट आंसर हो जाएगा ट्रांसपीरेशन आपके लिए यहाँ। तो आपने कौन सा ऑप्शन चूज़ किया है मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अगर चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने दोस्तों को भी शेयर करना ना भूलें। और एक क्वेश्चन है सॉल्ट मेकिंग प्रोसेस, उसको वो जो प्रोसेस है वो उस प्रोसेस को, जिस प्रोसेस से सॉल्ट हमें प्रोडक्शन होता है तो उस प्रोसेस का नाम क्या है? वो हो जाएगा इवापोरेशन प्रोसेस। इवापोरेशन प्रोसेस के ज़रिए हमें सॉल्ट मिलता है।
और एक क्वेश्चन था, एक लड़का ने क्या किया, अपने घर से उत्तर दिशा की ओर आठ किलोमीटर गया। उत्तर दिशा की ओर, अपने घर से उत्तर दिशा की ओर आठ किलोमीटर गया। उसके बाद उसके राइट साइड में फिर से सिक्स किलोमीटर गया, सिक्स किलोमीटर। तो उसके घर से वो जहाँ पर पहुँचा, उसके घर से वो कितना दूरी पर पहुँचा। तो ये एक राइट एंगल हो गया। राइट एंगल हुआ है तो इसका दो साइड हमें मिल गया। तो ये जो है हाइपोटेनस, तो इसको कैसे मिलेगा हमें, तो ये हो जाएगा एट का स्क्वायर प्लस सिक्स का स्क्वायर का root over is equal to sixty four plus thirty six root over is equal to hundred root over is equal to ten. तो इसका घर से वो कहाँ कितने दूरी पे दूरी पर पहुँचा है, टेन किलोमीटर। तो इसका आंसर हो जाएगा, ये जो क्वेश्चन था इसका आंसर हो जाएगा टेन किलोमीटर। तो मुझे जितना क्वेश्चन याद था और जितना भी क्वेश्चन मुझे मिला है उसी को लेके मैंने ये क्वेश्चन एनालिसिस जो Paper Analysis किया है। अगर आपके मन में भी और सारा कुछ क्वेश्चन है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अगर हो सके तो मैं फिर एक वीडियो लेके आऊँगी आपके लिए उसका, उसके आंसर के साथ। उसको आप, आपको एक अनऑफिशियल आंसर की भी उसके ज़रिए मिल जाएगा। तो उस, तब तक आपको बस चैनल को सब्सक्राइब करना है और अपने दोस्तों को शेयर कीजिए ताकि मुझे हंड्रेड से आउट ऑफ हंड्रेड क्वेश्चन मिल जाए। जितना क्वेश्चन है मेरे पास उसी, उसे और भी मतलब जितना भी हो सके मुझे क्वेश्चन सेंड कीजिए कमेंट में, ताकि हंड्रेड से हंड्रेड क्वेश्चन को लेके हमें, मैं और एक वीडियो बना सकूं। तो आपकी सपोर्ट की मुझे बहुत ज़रूरत है। तो उस तक आपके लिए एक नेक्स्ट वीडियो लाने के लिए आपको बस इतना ही मुझे हेल्प करना है। Thank you. तो लाइक शेयर कमेंट करते रहिए और मैं भी आपकी कमेंट को एनी टाइम चेक करूँगी और उसका जवाब देने के लिए हंड्रेड परसेंट कोशिश करूँगी। तो तब तक के लिए सी you later.